Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे मिशन-आदित्य एल1 के बारे में। इंडियन स्पेस रिसर्च ओर्गनाइजेशन का पहला सूर्य मिशन-आदित्य एल1 6 जनवरी को लैग्रेंज प्वाइंट में दाखिल हो गया। सितंबर 2023 में आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया आदित्य एल1 अपनी आखिरी और बेहद जटिल प्रक्रिया से होकर गुजरा। अब हम बात करेंगे मिशन के बारे में। स्पेसक्राफ्ट पृथ्वी से लगभग 15 लाख किलोमीटर दूर सूर्य पृथ्वी सिस्टम के लैग्रेंज प्वाइंट, जिसे एल1 भी कहते हैं, के आसपास एक हेलो कक्षा में पहुंच चुका है। एल1 पॉइंट पृथ्वी और सूर्य के बीच की कुल दूरी का लगभग एक प्रतिशत है। अपने आखिरी पड़ाव पर पहुंचने के बाद अंतरिक्ष यान बिना किसी ग्रहण के सूर्य को देख सकेगा। अब हम बात करेंगे कि लैग्रेंज प्वाइंट क्या होता है। लैग्रेंज प्वाइंट वह क्षेत्र है जहां पृथ्वी और सूर्य के बीच गुरुत्वाकर्षण निष्क्रिय हो जाएगा। हेलो कक्षा में एल वन पॉइंट के चारों ओर सैटेलाइट के जरिए सूर्य को लगातार देखा जा सकता है। इससे वास्तविक समय में सौर गतिविधियों और अंतरिक्ष मौसम पर इसके प्रभाव की जानकारी मिलेगी। इस मिशन के उद्देश्य की अगर बात करें तो इसका उद्देश्य सौर वातावरण में गतिशीलता, सूर्य के परिमंडल की गर्मी, सूर्य की सतह पर सौर भूकंप, सूर्य के धधकने से जुड़ी गतिविधियों और उनकी विशेषताओं एवं अंतरिक्ष में मौसम संबंधी समस्याओं को बेहतर ढंग से समझना है। विस्तार से अगर बात करें तो ये सूर्य की स्टडी के लिए बनाया गया मिशन है। आदित्य एल वन मिशन का लक्ष्य है सूर्य का अध्ययन करना है। यह मिशन सात पेलोड लेकर गया था जो अलग-अलग वेव बैंड में फोटोस्फेयर्स, क्रोमोस्फेयर्स और सूर्य के सबसे बाहरी परत कोरोना पर रिसर्च करने में मदद करेंगे। सूर्य अध्ययन करना काफी चुनौतीपूर्ण है क्योंकि इसके सतह का तापमान लगभग 9,941 डिग्री फारेनहाइट है। अब तक सूर्य के बाहरी कोरोना का तापमान भी मापा नहीं जा सका है। इसी को देखते हुए आदित्य एल वन पृथ्वी और सूर्य के बीच की कुल दूरी के लगभग एक प्रतिशत दूरी 15 लाख किलोमीटर पर मौजूद एल वन की पास की कक्षा में स्थापित किया गया है। इसके अब तक के सफर की अगर बात करें तो अपनी यात्रा शुरू करने के 16 दिन बाद यानी 18 सितंबर से आदित्य ने वैज्ञानिक डाटा एकत्र करना और सूर्य की इमेजिंग शुरू कर दी थी। वैज्ञानिकों को अब तक एल वन से सौर ज्वालाओं के high energy x-ray, full solar disc image मिल चुके हैं। पीएपीए और ए एस पी ई एक्स के सोलर विंड आयन स्पेक्ट्रोमीटर सहित चार उपकरण फिलहाल सक्रिय हैं और अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। हेलो ऑर्बिट में पहुंचने के बाद स्वीट पेलोड सबसे पहले सक्रिय होगा। अब हम उन सात पेलोड के बारे में बात करते हैं।
जो आदित्य एल1 में लगे हुए हैं। आदित्य पर सात वैज्ञानिक पेलोड तैनात किए गए हैं। इनमें विजिबल एमिशन लाइन क्रोनोग्राफ यानी कि VELC, solar ultraviolet imaging telescope suite, solar low energy X-ray spectrometer SOLEXS, high energy L one orbiting X-ray spectrometer यानी कि एल वन ओ एस शामिल है, जो सीधे तौर पर सूर्य को ट्रैक करेंगे। वहीं तीन इन सीटू मापने वाले उपकरण हैं, जिनमें Aditya solar wind particles experiment, plasma analyser packet for Aditya और advance three dimensional high resolution digital magnetometer शामिल हैं। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.